देवगर डांडिया उतसब जो डॉल्फिन अकेडमी लगातार पिछले साथ सालों से कर रही है। इस आठने साल में डैन्स अकेडमी को और डांडिया महुतसब के सारे भाग लेने वाले सारे पार्टिसिपेंट्स को मेरी तरब से हर दिक सुपकामना ये संस्था फले फुले आगे बढ़े यहां के बच्चों को जो है वो सिक्षा देती रहे निरतिकला संगीत के बारे में उसको जानकारी देते रहे उसके बारे में जानकारी बढ़ाती रहे और जितना वो बढ़ाएगी बच्चे जितने नरतिकला और संगीत की तरफ आकरसित होंगे उतना ही वो नसा से बिमुख्त होंगे उतने ही वो अलग प्रकार की जो बिमारी फोन और इन सबों की आ रही है उससे वो दूर होंगे और इसलिए मैं संस्था को बढ़ाई देता हूँ कि ये अच्छा काम करती है और डांडिया मोहतसब में देवघर के लोग ज्यादा से ज्यादा भाग ले ये भी मेरी बुजारी से एक तो उनको एक पूजा पधती क्या होती है पूजा के बाद की क्या इस्थिती होती है किस तरह से भगवान और भक्ती में रमा जाता है इसके बारे मोन को जानकारी होगे बच्चों को भी एक टिशन में, कि भाविसर में जब बच्चे बड़े हो रहे हैं, तो måste बड़ी समस्या यह हो रही है, कि वह अपने रूट से कठ्षे, किस तरह से उठ्व माना आजाता है, किस सा भूर पुजा होता है, छट पूजा होता है इसके बारे में बच्चे जो दूर होते हैं इस तरह के मौत सबसे वो जादा करीब आते हैं एक पारिवारिक माहौल पैदा होता है इसलिए मेरा आग्रह होगा कि देवगर के जादा से जादा लोग इसमें बारे होता है